Good morning all students. Students, आपको पता ही है कि अपने चार चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। कितने? चार। और आज अपन स्टार्ट करेंगे फिफ्थ चैप्टर यानी पांचवा। तो स्टूडेंट्स, फिफ्थ चैप्टर का नाम है नाउन्स। हमने सेंटेंसेस, जंबल लेटर्स यानी ऐसे ऐसे करते चार चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं और एक टेस्ट भी आपका कंप्लीट हुआ है। और आज अपने चैप्टर नंबर है फिफ्थ। ओके, नाउन। नाउन्स को अपन हिंदी में बोलेंगे संज्ञा। क्या बोलेंगे? संज्ञा। अब नाउन्स क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या है, वो अपन इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। हाँ स्टूडेंट्स, फर्स्ट में आपको पिक्चर्स दिख रही है। एक जू यानी चिड़ियाघर दिख रहा है, एक स्टूडेंट से या एक बॉयज़ खड़ा है। हाँ, तो read the following sentence. Students ध्यान से सुनना। रीड द फॉलोइंग सेंटेंस, इन वाक्यों को पढ़ना है अपन को। तो देखिए पहला वाक्य क्या है, यानी ये सेंटेंसेस है आई एम अमित। ये क्या है? एक सेंटेंसेस। सेंटेंसेस कैसे होता है वो मैंने आपको पहले भी बता दिया है और आपको पता भी होगा। ओके, I am Amit, मैं अमित हूँ। अब ये अमित को पिंक कलर में क्या है, इसका मतलब इसका कुछ अलग रीज़न है। तो चलिए वो भी अपन बात करते हैं। I am Amit, मैं अमित हूँ। ध्यान से सुनना। फिर नेक्स्ट है I am going to the zoo, मैं चिड़ियाघर जा रहा हूँ। अमित कह रहा है कि मैं चिड़ियाघर जा रहा हूँ। I am Amit, I am going to the zoo. फिर नेक्स्ट देखिए, I have an umbrella, I have an umbrella, मेरे पास एक छाता है। राहुल इज सिंगिंग. देखो इस पिक्चर्स में राहुल दिख रहा है आपको, जो गाना गा रहा है, और ये अम्ब्रेला यानी छाता दिख रहा है आपको। हाँ, राहुल इज सिंगिंग, राहुल गा रहा है। अब नेक्स्ट देखिए, is the cat is very hungry, बिल्ली बहुत भूखी है। A red birds is flying, एक लाल पक्षी उड़ रहा है, जैसे आपको पिक्चर्स में दिख रही है। हंग्री कैट भी दिख रही है और रेड पक्षी भी दिख रहा है। ऊपर की पिक्चर्स में अम्ब्रेला और राहुल सिंह, राहुल इज सिंगिंग ये दोनों दिख रहे हैं। फिर इसके बाद सबसे ऊपर है वो अमित दिख रहा है और एक साइड में चिड़ियाघर दिख रहा है आपको। यस, तो स्टूडेंट्स आपको पता ही है कि अपने चैप्टर का नाम है नाउन। क्या नाम है? नाउन यानी संज्ञा। अब देखिए यहाँ से अलग होता है, देखिए ध्यान से सुनना। The pink coloured word in the above sentence tell us about the name of a person, palace, animals और things. They are naming words. उपरोक्त वाक्य में गुलाबी रंग के शब्द हमें किसी व्यक्ति, स्थान, जानवर या चीज के नाम के बारे में बताते हैं। अब कैसे बताते हैं? पिंक कलर आपको दिख रहा है, ऊपर से देखिए अमित पिंक कलर है, इसके बाद जेड डबल ओ जू, इसके बाद अम्ब्रेला, राहुल, कैट, बर्ड्स। ये क्या है? गुलाबी रंग के शब्द हमें किसी व्यक्ति, यानी इसमें व्यक्ति भी है, यानी अमित, राहुल, ये क्या है? व्यक्ति। स्थान, स्थान भी होगा, स्थान के बाद जानवर है, जानवर यानी बर्ड्स, कैट, और स्थान कौन सा है? जू। जू एक स्थान है, यानी वहाँ पर घूमने जाते हैं तो वह क्या हो गया? स्थान हो गया। और चीज, चीज यानी क्या हो गई? अम्ब्रेला। क्या हो गया? अम्ब्रेला। तो संज्ञा किसे कहेंगे अपन? देखिए Amit, zoo, umbrella, Rahul, cat, birds. ये अपन को उपरोक्त वाक्य में व्यक्ति बता रहा है, स्थान बता रहा है, जानवर बता रहा है और चीज बता रहा है। ये क्या है? They are naming words. ये क्या है? Naming words. फिर आप आगे क्या होता है, आप ध्यान से सुनना, डेफिनेशन आ रही है। The name of a person, palace, animal और thing is called a noun. Noun की डेफिनेशन क्या होगी? The name of person, किसी व्यक्ति, या स्थान या जानवर या चीज is called a noun. हम उसको संज्ञा बोलेंगे। कैसे? देखिए एक बार और ध्यान से सुन लीजिए। किसी व्यक्ति या जानवर के स्थान के नाम को संज्ञा कहा जाता है। संज्ञा कौन कौन सी संज्ञा आपको जो पिंक कलर में दिख रही है, ये क्या है? संज्ञा। क्या है? संज्ञा। नाउन्स अपने ये टॉपिक है। और अमित इसकी संज्ञा है, जू एक संज्ञा है, अम्ब्रेला एक संज्ञा है, यानी ये क्या है? नाउन्स है। क्या है? नाउन्स। अब डेफिनेशन आपको समझ में आएगी। ठीक, ये सब चीज ऊपर देखिए, the name of a person, palace, animal और thing is called a noun. अपन किसी स्थान, व्यक्ति, जानवर और चीज को ही संज्ञा यानी नाउन्स कहते हैं। अपन सही शब्दों में बात करें तो किसी व्यक्ति या जानवर के स्थान के नाम को संज्ञा कहा जाता है। यानी संज्ञा किसे किसे कहा जाता है? स्थान, व्यक्ति, जानवर, चीज। ओके, अब आपको ये याद रखना है। अब देखिए, रीड द अंडरस्टैंड, ये एक और वाक्य दिया हुआ है। Sini is eating a fruit in the room. Sini कमरे में फल खा रही है। अब इसमें क्या क्या आ रहा है? पर्सन्स नेम आ रहा है जो अपन ने संज्ञा में पढ़ा, यानी एक व्यक्ति, यानी ये सीनी क्या है? व्यक्ति हो गई, पर्सन्स नेम हो गया। फिर अपने चीज़ की भी बात की थी, तो देखिए इसमें ग्रीन अक्षर में दिख रहा है फ्रूट, ये थिंग, थिंग यानी क्या होता है? चीज़। क्या होता है? चीज़। तो फ्रूट क्या है? एक चीज़ है। R double O M room क्या है? पैलेस यानी स्थान। तो इस वाक्य को अपन, इस वाक्य में अपन को समझ रहा है, समझ में आ रहा है कि सीनी क्या है? वो पर्सन्स नेम है। Is eating a fruit, fruit क्या है? चीज़। इन द रूम, ये क्या है? रूम क्या है? पैलेस यानी स्थान। तो अपन इसी को संज्ञा कहते हैं यानी नाउन्स। ओके स्टूडेंट्स, हाँ अपने नेक्स्ट एक्सरसाइज देखिए जो आपको होमवर्क में करनी है। Look at the pictures and complete the words. Words को कंप्लीट करना है। ये एक गर्ल्स दिख रही है, ये पिक्चर से मैं आपको नाम नहीं बता रहा हूँ, पिक्चर्स को देखकर आपको वर्ड्स जो कंप्लीट करना है, जो कॉलम्स खाली दिए हुए हैं उसको कंप्लीट करना है। ये तीन पिक्चर्स दिख रही है आपको, इसको को कंप्लीट करना है, यानी भरना है। ओके, यस। फिर आती है B activities, match the pictures with the words given below, column A column B. अब ए कॉलम में फ़र्स्ट में लिखा हुआ है, बी कॉलम देखिए कैट काउ गर्ल स्कूल्स। अब इसको आपको इससे मिलान करना है, यानी मैच करना है। ओके, स्कूल कौन सी है, गर्ल्स कौन सी है, काउ कौन सी है और कैट कौन सी है। स्टूडेंट्स वैसे इजी है आपके, ये हो जाएगा, ये आपको होमवर्क में करना है। स्टूडेंट मैं एक बार और आपको समझा देता हूँ। The name of a person, palace, animal और thing is a called a nouns. यह नाउन की डेफिनेशन है, यानी हम किसी व्यक्ति, स्थान, जानवर या चीज़ को संज्ञा कहते हैं। और अपने जैसे आपको सेंटेंस में भी बता दिया कि सेंटेंस में क्या क्या होता है। देखिए अम्ब्रेला क्या है, नाउन्स, राहुल, कैट, बर्ड्स। ठीक इसी प्रकार अपने ये सेंटेंस देखिए, Sini is eating fruit in the room. अब इसमें पर्सन्स नेम भी आ रहा है, थिंग भी आ रहा है और पैलेस भी आ रहा है, तो ये क्या है, नाउन्स। ओके, तो स्टूडेंट्स ये था अपने चैप्टर नंबर फिफ्थ, छोटा ही था तो जल्दी कंप्लीट हो गया। अब आपको होमवर्क करना है और होमवर्क आपको मैं मिटश्योर ऐप पर दूंगा तो ही करना है, और आपको फिर ये सबमिट करवाना है इवनिंग को फाइव बजे। ओके, पाँच बजे आपको सबमिट करना है। ओके, तो thank you students, bye bye.